हेलो एवरीवन, और मैं हूं गोविंद सती और स्वागत है आप सभी का Dun Automation Academy में। और हम बात कर रहे हैं siemenslogo के बारे में। और यहाँ पे मैं आज आपके लिए लेकर आऊँ siemenslogo के कुछ फीचर्स के बारे में जो इसके डिस्प्ले की है। पिछली वीडियो में हमने अनबॉक्सिंग की थी और अब सीरीज की नेक्स्ट वीडियो हमारी जो इसकी फंक्शनिंग के बारे में है और कैसे इसको वायर करना है वो हम धीरे धीरे आने वाली वीडियो में पढ़ेंगे। इनपुट कैसे वायर होता है, आउटपुट कैसे वायर होगा, इसकी प्रोग्रामिंग कैसे हम करेंगे, तो वो सारी डिटेल जो है वो हम धीरे धीरे करके सीखने वाले हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और आज हम देखेंगे इसके डिस्प्ले के कुछ फीचर्स के बारे में, क्या-क्या इसके अंदर है। तो हमारे पास है लोगो और वायरिंग के लिए हमारे पास, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, यहाँ पे जो हमारे पास है आपका D C twenty four volt input में हमको देना है। और यहाँ पे हमने जो है मैंने एक सिस्टम बनाया आपका एस एम पी एस के थ्रू, ये एस एम पी एस है और एस एम पी एस के थ्रू जो है वो हम इसको वायर कर रहे हैं, ठीक है। तो वायरिंग के लिए हमारे पास जो है आ, मैंने कुछ कनेक्टर्स का यूज किया हुआ है। तो जैसे ही हम कनेक्टर स्टार्ट करते हैं, कनेक्टर हमने कनेक्ट किया और आपको जो है आ, इसका डिस्प्ले जो है वो ऑन हो गया। तो बेसिकली स्टार्टिंग में बूट करता है और ये यहाँ पे टोटल हमारे पास जो है वो इसका मॉड्यूल है डिस्प्ले का, और आपको शायद दिख रहा होगा ढंग से ये। तो पहला हमारा स्टार्ट है, दूसरा हमारा प्रोग्राम है, फिर हमारा है सेटअप, फिर हमारे नेटवर्क है, डायग्नोज करना अपने कार्ड्स हमारे पास है। तो एक एक करके हम देखते हैं। स्टार्ट बेसिकली अगर आपने प्रोग्राम जो है पीएलसी में अपलोड कर दिया है और आप उसको चाहते हैं चलाना कि हम जो है स्टार्ट करके और इसको प्रेस करेंगे और यहाँ पे हमारे पास जो देखो पूछेगा आपसे वो कि स्टार्ट प्रोग्राम, तो हम इसको येस कर देंगे। यहाँ पे जो प्रोग्राम आपने लास्ट टाइम अपलोड किया होगा तो वो जो है स्टार्ट हो जाता है रनिंग वाला, ठीक है। अभी हमने इनपुट आउटपुट कनेक्ट नहीं किए हैं तो अभी वो चलेगा नहीं। फिर हम इसको जो है अब देखेंगे तो ये हल्का सा फ्लैश करता है स्क्रीन पे ये, तो इसको हमने प्रोग्राम किया हुआ है। और यहाँ पे हमारे पास प्रोग्राम कैसा वाला हमारा प्रोग्राम हमने किया था, अब हम चाहे तो इसको स्टॉप भी कर सकते हैं। स्टॉप आपने किया और यस, तो ये स्टॉप हो गया। फिर जो है आपका वो हम इस पे प्रोग्राम पे आते हैं कि कौन सा प्रोग्राम हमने बनाया था स्टार्टिंग में, तो वो आप यहाँ पे आते हैं, इस हमने कर दिया। एडिट प्रोग्राम हमारे पास है, पैरामीटर्स है। अभी हमने एडिट प्रोग्राम नहीं करना है, नॉर्मल से हम चाहते हैं कि आपका कि प्रोग्राम आपने जो प्रोग्राम बनाया है सिर्फ आप वो देखें। तो अगर आप नॉर्मल भी क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये हमने प्रोग्राम बनाया था, न्यू प्रोग्राम हमारा था, एक इनपुट हमारा I one से हम आपका आउटपुट वन कंट्रोल कर रहे थे और आउटपुट टू से हम जो है इनपुट टू से हम आउटपुट टू कंट्रोल कर रहे थे। तो बहुत बेसिक प्रोग्राम हमने बनाया था कि जैसे मैं I one press करूँगा तो वो आउटपुट वन होने जाएगा। <clears throat> उसी टाइप से आपका यहाँ पे जो है अगर आपको पैरामीटर और प्रोग्राम जो है पासवर्ड सेट करना है तो आप इसको प्रोग्राम पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। ये एक अच्छी बात है लोगो सीरीज़ में कि आपको जो है बेसिकली यहाँ पे एक और चीज़ सबसे अच्छी बात क्या है आपको कि अगर आपने यहाँ से स्टार्ट नहीं किया हुआ पीएलसी को तो अब इसका जो इनपुट आउटपुट है वो ऑन नहीं हो सकता है। आपको बार बार S M P S on करने की जरूरत नहीं है कि मैं S M P S on करूँगा फिर प्रोग्राम डालूंगा फिर स्टार्ट करूँगा, तो वो काफ़ी ज़्यादा सेटअप जो है वो कम हो जाता है लोगों के थ्रू।
फिर हम आते हैं आपके प्रोग्राम नेम में। तो खैर आप जब आप प्रोग्राम साइन करोगे तो उस टाइम पे आपका और क्लियर, आपको प्रोग्राम क्लियर करना है तो यहाँ पे हम कर सकते हैं मेमोरी यूज़। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास है आपका सेटअप्स में भी हमारे पास क्या है, इनपुट आउटपुट जो सेटअप्स हमारे पास है, और पावर ऑन डिले हमारे पास हो गया आपका, बेसिकली आपका ये कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास हो गया, स्टार्ट स्क्रीन हमारे पास हो गया। ये जो है सेटअप हमारे पास है। यहाँ पे LOGO एक बहुत अच्छा मॉड्यूल आपको देता है। LOGO मॉड्यूल का एक और बेसिक पार्ट आपका ये है कि हम जो है यहाँ से अगर हम जैसे यहाँ पे लिखा होगा मैसेज कॉन्फ़िगरेशन, तो यहाँ पे हम जो है आपका एक और मॉड्यूल ऐड करके जो आपका बेसिकली जीएसएम बेस्ड मॉड्यूल होता है, तो वो आपको इन्फॉर्मेशन जो आपके फ़ोन तक भी दे सकता है। तो ये एक मॉड्यूल जो है इसके यहाँ लग जाता है इस वाले पोर्ट पे, और अगर मैं चाहूँ तो आपको दिखा सकता हूँ इस पोर्ट को। ये थोड़ा ये मॉड्यूल है। तो यहाँ पे जो कोई दूसरा मॉड्यूल आपके होते हैं अलग इसके अलावा, वो आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। उसमें शटर आता है इस टाइप से, आप शटर जो ऐसे प्रेस करोगे तो वो यहाँ पे अटैच हो जाएगा, और उसके बाद जो है हम इसमें जो है वो ऑपरेशन कर सकते हैं। तो ये जो है इसका छोटा सा पार्ट जो है जो बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी पीएलसीज़ के लिए। और फिर हमारे पास बाकी जो है इसके मॉड्यूल इसके अंदर आते हैं। फिर हमारे पास आपका नेटवर्क, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पे नेटवर्क हमारा, क्योंकि ये ईथरनेट बेस है। दो टाइप के LOGO आते हैं आपका। इससे पहले वाले जो LOGO थे वो LOGO केबल और लो लैन दोनों से कम्युनिकेट होते थे, जैसे इसमें लैन है, और यहाँ पे उनका मॉड्यूल रहता था केबल, बेसिकली LOGO केबल का। पर ये LOGO 8 है, नई सीरीज़ की पीएलसी, इसमें सिर्फ आपका लैन के थ्रू कम्युनिकेशन होता है। और यहाँ पे हम जो है आपका मेमोरी कार्ड जो है वो स्लॉट यहाँ पे लगाते हैं। तो नेटवर्क में अगर किसी भी, अगर हम लैन की बात करते हैं तो वहाँ पे हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या होता है कि आपको उसका आईपी एड्रेस पता होना चाहिए। आईपी एड्रेस हो गया, मैक एड्रेस हो गया आपका, और उसका सबनेट हो गया आपका, गेटवे हो गया, वो सारी डिटेल जो है वो आपको यहाँ मिलेंगी। तो हम स्टार्ट करते हैं आपका स्टार्टिंग पार्ट में। ये हमारा नेटवर्क है, नेटवर्क में हम अंदर जाएंगे, आईपी एड्रेस से क्लिक करेंगे। ये आपका आईपी एड्रेस आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे और फिर इसको सिस्टम से हम कनेक्ट करेंगे। तो आईपी एड्रेस आपका हो गया, सबनेट मास्क हमारा हो गया, आपका गेटवे हमारा हो गया। तो ये तीन चीज़ें जो है हमारे चेंज करना है अपने कोई चीज़, देखो जैसे यहाँ पे चेंज करना है हमने आईपी एड्रेस, तो ओके करेंगे और ये आपका 198 हो गया हमारे पास, यहाँ पे हो गया। लास्ट वाले पॉइंट हमारा जैसे ये है, हम इसको चाहते हैं कि 1 2 3 4 जो भी आपको करना है, तो ये, ये एरो अप की से जो है वो ऊपर की तरफ इंक्रीज करेगा और ये डिक्रीज करेगा नंबर्स, है ना। तो ये हो गया। इसी तरीके से हम जो है सबनेट मास्क और आपका गेटवे भी हम जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको पीछे आना है स्क्रीन में तो आप स्केप बटन प्रेस करो, आप आ जाओगे।
फिर आपको डायग्नोज करना है तो डायग्नोज के लिए आपका जो है सॉफ्टवेयर डायग्नोज करना है, आपका कनेक्शन हो गया, फिर हमारा जो है वो हार्डवेयर हो गया, और हार्डवेयर में हमारे पास जो ईथरनेट और एसडी कार्ड हो गया, आपका स्टेटस हो गया, मैक एड्रेस हो गया। मैक एड्रेस बेसिकली जो है आपका वो जब हम लैन कनेक्शन करेंगे तो उस टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे चल जाता है पता, वो डबल क्लिक जैसे आप क्लिक करोगे इसमें तो इसका जो मैक एड्रेस है वो जो है ये यहाँ पे भी है, और नहीं तो जो है डाइ उसके लिए जो अगर आप देखोगे तो ये लिखा हुआ है आपका, इसका मैक एड्रेस हमारा ये है, है ना। ये एक बार E zero D C A O A zero E nine one zero और वन नाइन, ये मैक एड्रेस है इसका। और कार्ड, कार्ड जो है यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, बहुत बेटर। आपने जो है आपका आपने इस प्रोग्राम जो है जो इसकी इंटरनल मेमोरी में है उसको कार्ड में सेव करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हो। लोड प्रोग्राम से आपको कार्ड से यहाँ पे सिस्टम में डालना है तो कर सकते हो। आपका जो है आपको प्रोटेक्ट करना है तो वो भी आप कर सकते हो। ये जो सीरीज़ हमारे पास है आपका, ये इस पे पूरा काम इसमें हो जाता है। और ये था आपका बेसिक फंक्शनिंग जो है आपका इसकी स्क्रीन की। और आने वाली आने वाली वीडियोस में जो है हम इसकी वायरिंग पे फोकस करेंगे, और दूसरा हमारा जो है इनके आउटपुट पे फोकस करेंगे। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और थैंक यू.